हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं Hattag Hindi Channel दोस्तों अगर आपके भी एक से ज़्यादा Gmail अगाउंट है और आप किसी अपने Gmail अगाउंट को बंद करना चाहते हैं या डेलीट करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि उसे कैसे डिलीट कर सकते हैं लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीस लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर दीजी और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजीए दोस्तों Gmail अकाउंट डिलीट करने के लिए हमें सबसे पहले औपन करना होगा अपने Gmail एप को Gmail एप ओपन करने के बाद लेफ्ट साइड में जो तीन लाइने दिखाए दे रही हैं वहां करेंगे क्लिक उसके बार नीची जाएंगे हम setting में यहां हमारी general setting खुल चुकी है जितने भी Gmail account हमारे login है phone में वो सभी यहां show जाएंगे अगर उसके इलाबा किसी Gmail account को हम delete करना चाहते हैं तो add account पे करके पहले add कर लेंगे add account पे करने के बाद अगर हमारा Gmail या email account है तो Google पे क्लिक करेंगे अगर हमारा Yahoo का account है तो Yahoo पे क्लिक करके हम उसे पहले add कर लेंगे हमारा यहां Gmail account शोओ होने लग जाएगा फिर हम वहाँ क्लिक करके open कर लेंगे उसके बाद यहां जाएंगे manage you or Google account पे उसके बाद यहां है personal information और तीसरा option है data and personalization हम वहाँ क्लिक करेंगे उसके बाद नीचे जाएंगे नीचे जाने के बाद यहां एक option है delete a service और your account यहां हम करेंगे click उसके बाद यहां दो option है एक delete a Google service इसमें एक कोई particular service को आप delete कर सकते हैं या तो YouTube को delete कर सकते हैं या Gmail account को दोनों में से किसी को कर सकते हैं दोस्तों Gmail account delete करने से पहले आपको एक चीट का ध्यान रखना होगा कि जहां जहां हमारे Gmail account link है वहां से वह permanent delete हो जाएगा और यह username हमें दुबारा अवलेबल नहीं होगा इसलिए delete करने से पहले इस चीट का ध्यान रखिए फिर delete your account पे हम करेंगे click अब यहां password डालके हम करेंगे next अब यहां हमारा एक page open हो चुका है यहां हमारा कर दीजिए क्योंकि Gmail account से जो भी आपका data link होगा वह सभी permanent delete हो जाएगा वह दुबारा रिकावर नहीं होगा इसलिए आप पहले ही download करके रख लिजिए अब delete करने के लिए हमें जो white color के दो box है वहां click करना होगा वहां click करने के बाद हम delete account पे click कर देंगे दोस्तों यहां लिखा आ चुका है कि हमारा Google account delete हो चुका है तो दोस्तों ऐसे ही हम अपने Google account को delete कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो like कीजिए thank you